हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में आप सभी को लघु उत्तरीय प्रश्न सिखाएँगे, जो कि दो अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि सिद्ध कीजिए कि करणी में दो एक अपरिमेय संख्या है। अगर इस तरीके के सवाल पूछे जाएँ तो कुछ चीज़ें गणित में स्वयं सिद्ध होती हैं, उनको सिद्ध करने के लिए मान लिया जाता है, उसका विपरीत मान लिया जाता है। तो ऐसे सवालों को हल करने के लिए मान लेते हैं। मान लिया कि रूट टू एक परिमेय संख्या है, तो जब परिमेय संख्या है तो इसको हम इस तरीके से लिखेंगे, माना कि रूट टू एक परिमेय संख्या है तो इसको पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं। हम जानते हैं कि परिमेय संख्याओं को अंश और हर के रूप में लिखा जा सकता है। अब यहाँ इसको लिखा जा सकता है कि पी स्क्वायर बराबर टू इंटू क्यू स्क्वायर। अगर वर्क कर देंगे तो ये हो जाएगा दो बराबर P square upon Q square, फिर तिरछा गुणा कर लेंगे तो पी स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर हो जाएगा। तो जब पी स्क्वायर बराबर टू स्क्वायर, इसका मतलब कि दो पी का एक गुणनखंड है, अर्थात यहाँ हम लिखेंगे अर्थात दो पी का एक गुणनखंड है, पी का एक गुणनखंड है, गुणनखंड है। अब हम करेंगे क्या, अगले स्टेप में करेंगे कि P को हम टू आर के बराबर मान लेंगे, माना P बराबर टू आर, तो ये हमारा हो जाएगा। अब यहाँ पर इस समीकरण में हम P बराबर टू आर लिखेंगे तो ये टू क्यू स्क्वायर, यहाँ पर ये टू क्यू स्क्वायर बराबर टू आर का होल स्क्वायर हो जाएगा। यानी अभी टू क्यू स्क्वायर यहाँ पर हमारा हो गया फोर आर स्क्वायर, या क्यू स्क्वायर दो से भाग दे देंगे तो हो जाएगा टू इंटू आर स्क्वायर. इसका मतलब ये हुआ कि दो क्यू का भी एक गुणनखंड है, अर्थात दो क्यू का भी एक गुणनखंड है, दो क्यू का भी एक गुणनखंड है, गुणनखंड है। अब यहाँ देख रहे हैं दो, दो ये जो है P का भी एक गुणनखंड है, दो Q का भी गुणनखंड है। तो हमने माना कि ये जो रूट टू एक परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या की परिभाषा में आता है कि अंश और हर के रूप में लिखा जाए, हर जीरो के बराबर न हो और अंश और हर सह अभाज्य हो। तो जब सह अभाज्य होंगे तो उनका एक ही कॉमन फैक्टर होगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं दो कॉमन फैक्टर हो गया, P का भी और Q का भी। अतः अर्थात दो P और Q, P और Q दोनों का गुणनखंड है, दोनों का गुणनखंड है, गुणनखंड है। तो हमारा मानना जो हम माने हैं कि ये एक परिमेय संख्या है, अतः हमारा मानना गलत है। अतः हमारा मानना, क्या मानना कि रूट टू एक परिमेय संख्या है, गलत है, गलत है। इसलिए करणी में दो एक, जब वो अब परिमेय संख्या नहीं होगी तब वो एक अपरिमेय संख्या, अर्थात करणी में दो एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, संख्या है। तो इस तरीके से अगर ये दिया जाए कि सिद्ध कीजिए कि करणी में दो एक अपरिमेय संख्या है या करणी में तीन एक अपरिमेय संख्या है, तो उसको मान लेते हैं कि यह वह एक परिमेय संख्या है। यहाँ हम मानेंगे कि वह एक परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या है उसको अंश और हर के रूप में लिख देंगे। अब यहाँ पर दिखा देंगे कि P का एक फैक्टर दो हुआ, अगर तीन है तो यहाँ दिखाएंगे कि P का एक फैक्टर तीन होगा, फिर दिखाएंगे कि Q का भी एक फैक्टर तीन होगा, इसलिए P तीन जो है उन दोनों का फैक्टर होगा। तो जब दोनों का फैक्टर होगा तो P और Q सहभाज्य होंगी नहीं, जब सहभाज्य नहीं होंगी तो ये परिमेय संख्या नहीं होगी, जब परिमेय संख्या नहीं होगी तो वह एक अपरिमेय संख्या होगी। तो इस तरीके से कोई भी सवाल हो आप प्रूव कर सकते हैं। अब ये हमारा अगला सवाल है कि दिया गया है एक द्विघात समीकरण दिया गया है, इसमें x प्लस टू से भाग देना है और भागफल और शेषफल ज्ञात करना है। तो आइए हम भाग देते हैं। तो यहाँ पर पहले हम two x square plus three x plus one लिखेंगे, इसके बाद इसमें भाग देंगे x प्लस टू से। अब भाग देने के लिए ये जरूरी है कि पहले पद में इसमें कितने से गुणा किया जाए कि टू एक्स स्क्वायर हो जाए, या हम इसमें भाग दे दें x से जो आएगा उसको यहाँ लिखेंगे। अगर इसमें हम x से भाग देते हैं तो यहाँ टू एक्स बचता है, तो टू एक्स यहाँ लिखेंगे। अब इसी टू एक्स का इसमें गुणा करेंगे, फिर इसमें गुणा करेंगे, इसके नीचे लिखेंगे। टू एक्स का गुणा एक्स के साथ करेंगे तो ये टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और टू एक्स का गुणा टू के साथ करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा फोर एक्स। अब यहाँ पर हम घटा लेते हैं, यह घट माइनस हो जाता है, घटाने पर चिन्ह बदल जाएंगे, ये कैंसिल हो गया, तो यहाँ हो गया माइनस एक्स प्लस वन। अब यहाँ देख रहे हैं एक्स लिखा गया है और यहाँ माइनस एक्स लिखा गया है, तो अगर यहाँ पर माइनस वन बार हम ले जाएं तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो माइनस वन यानी एक्स में एक्स से जब भाग देंगे तो यहाँ माइनस वन जाएगा, तो वो चीज़ यहाँ लिखेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस एक्स माइनस टू।
तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ ये प्लस हो गया घटाने पर, ये माइनस है तो प्लस। घटाया जाता है, चिन्ह बदल जाते हैं तो ये कट गया। अब यहाँ दो एक तीन। तो अर्थात ये भागफल हमारा हो गया, भागफल भागफल बराबर टू एक्स माइनस वन। और शेषफल शेषफल पूछ रहा है तो शेषफल जो बच रहा है तीन, यही शेषफल होगा और यही हमारा आंसर होगा। तो यहाँ भाग देने के लिए ध्यान देना है कि इस सबसे पहले पहले पद में इससे भाग देते हैं, जो भागफल होता है यहाँ लिखते हैं, इसके बाद उसका गुणा दोनों के साथ करते हैं, फिर इसके बाद घटाते हैं, फिर उसी तरीके से जो, जो व्यंजक आता है फिर उसमें भाग देते हैं इससे, जितना भागफल होता है यहाँ लिखते हैं, फिर उसका गुणा दोनों के साथ करते हैं, अंत में हम शेषफल या कट जाए तो पूरा ज़ीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे। ये क्वेश्चन देखिए बहुत ही आसान है। इसमें दिया गया है एक समकोण त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी सी, जिसमें कोण ए समकोण है। इसकी दो माध्यिकाएँ हैं सी एम और बी एल। ये दो माध्यिकाएँ हैं, सिद्ध करना है कि four into B L square plus C M square बराबर फाइव बी सी स्क्वायर। ये है, ये बहुत आसान है। इसमें पाइथागोरस प्रमेय का हम उपयोग करेंगे। अब चूंकि त्रिभुज सी ए बी, ये इसमें कोण ए समकोण है, राइट एंगल ट्रायंगल ये हमारा है सी ए बी, ये राइट एंगल है जिसमें कोण जिसमें कोण ए यानी सी ए सी ए बी इसको लिख सकते हैं बराबर 90 डिग्री। तो पाइथागोरस थ्योरम समकोण के सामने की भुजा पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं पर बने वर्गों के योग के बराबर होता है। तो ये हमारा हो जाएगा बी सी स्क्वायर बराबर बी सी स्क्वायर बराबर हो जाएगा A B square plus A C square, A B square plus A C square, यानी समकोण त्रिभुज में कर्ण पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं पर बने वर्गों के योग के बराबर होता है। उसी तरीके से अब ये त्रिभुज ले लेते हैं हम, त्रिभुज B L A right angle, ये समकोण त्रिभुज बी एल ए में, इसमें भी कोण ए हमारा 90 डिग्री है। तो जब उसमें कोण ए 90 डिग्री है तो ये हमारा बी एल स्क्वायर बराबर बी एल स्क्वायर बराबर A B square A B square plus A L square, A L square यहाँ पर इस त्रिभुज में ये कर्ण हो जाएगा, इसका वर्ग बराबर इस, इतना के। अब इसको लिख सकते हैं ए बी स्क्वायर धन ए एल को हम लिख सकते हैं ए एल हाफ ए सी लिख सकते हैं, हाफ ए सी, क्योंकि ये माध्यिका है तो हाफ ए सी का होल स्क्वायर लिख देंगे। तो ये हमारा आ जाएगा A B square plus one by four A C square, one by four A C square, इसका स्क्वायर करेंगे तो वन बाई फोर, तो ये फोर बी एल स्क्वायर चार से गुणा कर देंगे तो फोर बी एल स्क्वायर बराबर four A B square plus A C square.
ये हमारा दूसरा समीकरण हो गया। ये तो पहला है और ये दूसरा हो गया। अब फिर हम क्या करेंगे, अब त्रिभुज, पुनः त्रिभुज, ये त्रिभुज ले लेंगे सी एम ए में, त्रिभुज सी एम ए में। अब उस त्रिभुज को ले लेंगे तो सी एम स्क्वायर बराबर हो जाएगा, सी एम स्क्वायर बराबर सी एम स्क्वायर बराबर C A A C square plus A M square. अब ए एम जो है ये माध्यिका है, इसका मध्य बिंदु है, तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं A C square plus half A B, half A B इसको लिख सकते हैं, इसका स्क्वायर कर देंगे। अब यहाँ पर ये हो जाएगा ए सी स्क्वायर प्लस एक बटे चार ए बी स्क्वायर हो जाएगा, ए बी स्क्वायर एक बटे चार ए बी स्क्वायर हो जाएगा। अब चार से गुणा कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा फोर सी एम स्क्वायर बराबर four A C square plus A B square. अब ये हमारा तीसरा समीकरण हो गया। अब दो और तीन को हम जोड़ लेते हैं। जब जोड़ लेंगे तो फोर यहाँ लिख सकते हैं समीकरण दो धन तीन से, तो क्या होगा, four in C M four B L square plus four C M square बराबर four A C square plus यहाँ पर लिखा है four A B square, four A B square लिख देंगे, प्लस यहाँ पर टू ए बी स्क्वायर, यहाँ ए बी स्क्वायर है और यहाँ भी A C square plus A B square plus A C square. अब यहाँ ध्यान देना है कि फोर कॉमन ले लेंगे तो ये B L square plus C M square, C M square बराबर यहाँ पर four A C square, four common लेंगे तो A C square plus A B square और plus A B square plus A C square, A B square plus A C square. अब यहाँ पहले समीकरण से A B square plus A C square B C square ये हो जाएगा हमारा, यानी four B C square plus B C square, B C square, तो ये हमारा हो जाएगा फाइव बी सी स्क्वायर। तो यही सिद्ध करना है, यही सिद्ध करने के लिए दिया गया है four B L square plus C M square बराबर फाइव बी सी स्क्वायर। सवाल बहुत ही इजी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक बार बड़े त्रिभुज में हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर देंगे, फिर इस त्रिभुज में अप्लाई कर देंगे, फिर इस त्रिभुज में अप्लाई करके इसको इसको जोड़ देंगे तो हमारा सवाल हल हो जाएगा। आशा करता हूं कि ये भी सवाल आप सभी सॉल्व कर लेंगे। ये क्वेश्चन दो नंबर का आएगा।
ये हमारा अगला सवाल है, साइन पच्चीस अंश कास पैंसठ प्लस कास पच्चीस अंश साइन पैंसठ अंश का मान ज्ञात कीजिए। एक फार्मूला हम जानते हैं त्रिकोणमिति में, कोण दो कोणों के योग का त्रिकोणमिति अनुपात sine A cos B cos B plus cos A cos A sine B, ये होता है साइन ए प्लस बी के बराबर होता है। यहाँ ध्यान देना है, ये साइन ए प्लस बी बराबर sine A cos B plus cos A sine B. तो जो हमारा सवाल दिया गया उसमें लिखा गया है साइन पच्चीस अंश कास पैंसठ, कास पच्चीस अंश साइन पैंसठ, यानी ए का मान पच्चीस अंश दिया गया है, बी का मान पैंसठ अंश दिया गया है। तो इसको हम लिख देंगे साइन पच्चीस अंश कास पैंसठ अंश प्लस कास पच्चीस अंश साइन पैंसठ अंश, साइन पैंसठ अंश बराबर साइन पच्चीस, यहाँ लिख देंगे पच्चीस प्लस पैंसठ, पच्चीस अंश प्लस पैंसठ अंश, ये हमारा आ जाएगा साइन नाइन्टी डिग्री। और हम जानते हैं कि साइन नब्बे का मान एक होता है, अर्थात इसका मान एक होगा, यही हमारा आंसर होगा। तो इस तरीके से हम sine A plus B, cos A plus B, tan A plus B, उस तरीके के जो सूत्र होते हैं, जैसा सवाल दिया जाए हम उसमें अप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं उसको। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के इंपॉर्टेंट सवालों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।